हेलो क्लास तो जैसे कि हम जानते हैं हमारा टॉपिक चल रहा था वेक्चीन अब इसे आगे कंटीनू करते हैं तो जो वेक्चीन होती है यह हमारी बॉडी के अंदर एंटी बॉडी इसको जनरेट करता है जो कि हमारे बॉडी के अंदर जो एंटी जन होते हैं इनसे लड़ते ह अब यह जो antigen होते हैं, it can be either made of fungus और bacteria, यानि कि यह जो है bacteria से भी बने हो सकते हैं, या फिर आपके fungus से भी हो सकते हैं, जो आपकी disease होती हैं, इन्हें बोला जाता है antigen और इसके खिलाफ में जो हमारी body बनाती है, वो बनाती है antibodies, अच्छा, यह जो हमारी antibodies होती हैं, यह हमे हमारी body में enter किया था, और in future कभी वो antigen वापस आ जाता है, तो यह antibodies जो हैं, जाधा amount में produce हो करके, क्या काम करेंगी, जो bacteria है, या फिर जो fungus है, इसको kill कर देंगी, और इस तरीके से जो vaccine है, वो हमारी body में immunity बढ़ाती है, vaccine देने का main motto यही होता है, कि जो हमारी antibodies हैं, वो अपने आपको जाधा amount में produce कर लें, ताकि जो antigen हमारी body के अंदर enter करें, यह उससे लड़ सकें, जो एक important scientist रहेंगे हमारे हाँ पर, वो रहेंगे Edward Jenner, जो Edward Jenner हैं, इन्होंने smallpox की जो vaccine हैं, उसे discover किया था, 1798 के अंदर, ठीक है, तो जो हमारे कुछ disease होती हैं, जो जिनके लिए हमें vaccine दी जाती है, जैसे कि chlorella होता है, tuberculosis होता है, smallpox होता है, hepatitis होता है, तो इन सब इसे जो हैं, हम जो हैं, अपनी body को बचा सकते हैं, अपनी body को vaccinate करवा के, ठीक हैं, आगे देखते हैं, आपने देखा हुआ जो बच्चे होते हैं, उ और उन्हें ये जो injection लगाये जाते हैं, ये vaccine के तोर पर दिये जाते हैं, जो कि several disease से उनकी body को protect करते हैं, ये काफी जादा essential होता है, कि छोटा बच्चा जो होता है, उसमें किसी भी तरीके की disease जो हैं, ना आने दी जाएं, इसलिए लगातार छोटे बच्चों को vaccinate किया जा भी होगा, जो TV बगएरा में ad दिखाते हैं, newspaper में दिखाते हैं, जो polio campaign चलाया हुआ होता है हमारे इंडिया के अंदर, ये इसी के regarding चलाया हुआ है, कि जो polio है, उसमें कुछ drops दी जाती हैं, ये जो drops दी जाती हैं, ये ही body को क्या करती हैं, एक तरीके से vaccinate करती हैं, ये ए एक oral vaccine है, कुछ जो vaccine होती हैं, ये injection के तोर पर दी जाती हैं, और कुछ जो होती हैं, कुछ औरली दी जाती हैं, तो जैसे ही Edward Jenner ने smallpox के लिए vaccine बनाई थी, उसी दोरान वर्ड में एक campaign चलाया गया था, जिससे की smallpox को पूरी तरीके से हटाया जा सके, वर्ड में से, इन दि जो vaccine हैं, वो large scale पर बनाई जाती है, micro organisms से, ताकि जो human body है, या फिर animals हैं, उन्हें protect किया जा सके, several diseases से, इसके बाद में increasing soil fertility, ये topic हैं हमारा, कुछ जो bacteria होते हैं, वो fix करते हैं nitrogen को, atmosphere से लेकर, और soil के अंदर जो है, उनके nutritional value को बढ़ाते हैं, या फिर fertility को बढ़ाते हैं, ऐसे एक bacteria का नाम, मुझे comment section में आप बता सकते हैं, जो की nitrogen fix करने में help करता है, ये एक तरीके का nitrogen fixation cyanobacteria है, जिसे blue green algae भी बोला जा सकता है, फिर है हमारा cleaning the environment, जो हमारा environment है, इसे किस तरीके से clean करने में help करते हैं, आपको पता है, जो school garden में manure बगएरा बनाई जाती है, manure आप जानते हैं, तम first chapter में पढ़के आ चुके हैं, और ये किस से बनाई जाती है, जो plants से, vegetables से और fruit से जो extract निकलता है हमारा, उससे बनाई जाती है, अब ये जो होता है, हमारा, यानि कि जितना भी छिलके बगएरा का matter होता है, इसके उपर जो work करता है, वो होते हैं हमारे bacteria, जो की decompose करते हैं, और हमारे क्या काम करते हैं, manure बनाने में help करते हैं, तो इसके बाद में आगे क्या रहेगा, इसके बाद में रहेगा हमारा, you often see that the large amount of the dead organic matter, आप जो हैं अपने चारो तब देखते होंगे, जो large amount में dead organic matter होता है, चाहे वो plant हो सकते हैं, या फिर आपके animals हो सकते हैं, यान कि कई बारी plants जो हैं, वो सूख कर गिर जाते हैं, या फिर जो animals हैं, जो मर जाते हैं, तो उनकी जो body होती है, उसे decompose किया जाता और जितना भी ये organic waste होता है, complex substances, इन्हें simple substance के अंदर बदल कर, वापस से environment में छोड़ दिया जाता है, जिसका use करते हैं, बाकी के plants और animals, ये जो substance होते हैं, इनका वापस से use कर लेंगे animal और plants, तो जो micro organisms होते हैं, वो degrade करते हैं, हमारे harmful material को, harmless material के अंदर, ठीक हैं, तो यहा पर का important line रहेगी, thus the microorganisms, एक second, तो यह रहेगी हमारी, thus the microorganisms can be used to degrade the harmful smelly substance and thereby clean up the environment, तो इस तरीके से यह रहेगा, आगे क्या रहेगा हमारा harmful microorganisms, अभी तक हमने हमारे फायदे वाली चीजे पढ़े के, हमारे किस तरीके से फायदे पहुचाते हैं, microorganisms, इसके बाद यह topic है हमारा harmful microorganisms, इसे start करते हैं, कुछ जो microorganisms होते हैं, वो human beings के अंदर, plants के अंदर, या फिर animals के अंदर, अलग-अलग तरीके की disease cause करते हैं, चलिए, जैसे कि इन्हें बोला जाता है pathogen, वो सभी microorganisms, जो की disease cause करते हैं, इन्हें बोला जाता है, क्या बोला ज microorganisms, spoil food, कुछ जो हैं, हमारे खाने को खराब कर देते हैं, और clothing and leather, let us study the more, disease causing microorganisms, किस तरीके से होते हैं, कुछ जो pathogen होते हैं, वो जब हमारी body के अंदर enter कर जाते हैं, चाहे वो जब हम सांस लेते हैं, उसके थुरू करें, चाहे हम जो पानी पीते हैं, उसके थुरू करें, या फिर जो हम खाना खाते हैं, उसके थुरू करें, they can also be get transmitted by the direct contact, या फिर हम किसी से हाथ वगएरा अगर मिलाते हैं, तो वो हमारे एक एक इंसान की body से दूसरे इंसान की body में भी infect कर सकते हैं, ठीक है, infected person carried out by the animal, या फिर जो infected person or carried by the animal, ये किसी एक इंसान के द्वारा भी ज disease होती है, या फिर किसी animal के द्वारा भी, आगे क्या है, जो microbial disease होती है, ये हमारी spread हो सकती है, और spread कर सकती है, infection एक healthy person से, with the help of air, water, food, physical contact, तो इन्हें बोला जाएगा, communicable disease, क्या बोला जाएगा, communicable disease, तो यहां से हम जो है, एक definition निकाल लेते हैं, अपनी, किस तरीके से निक microorganisms से लेकर, हमारी ये जो है, definition हो जाएगी, communicable disease की, ठीक है, example of such disease, जैसे कि हमारा chlorella हो गया, common cold हो गया, और हमारा chicken pox हो गया, tuberculosis हो गया, तो ये सारे के सारे हमारे क्या है, diseases हो गई, आगे क्या रहेगा, तो आगे है हमारा, when a person suffering from the common cold और sneezing, यानि कि जब कभी एक इंसान को जो है, जुखाम हो रहा होता है, तो जब छींकता है, तो उसके, जो droplets होती है, बहुती महीन सी बारिक बूंदे जो होती है, thousand of the virus उनके अंदर होते हैं, जो की air में फैल जाते हैं, औ और जब ये, जो air के थुरू, किसी दूसरे healthy person की body में जाएंगे, तो वहाँ पर क्या काम करेंगे, ये breathing में infection cause कर देंगे, तो चलिए अब इसके आगे कर लेते हैं, यहाँ पर हमारे, कुछ insects या फिर animals, जो की carry करते हैं, disease को, वो जैसे कि हमारा house fly होता है, जो घर में normal हमारी मक्की होती है, जो flies है, वो garbage के उपर बैट के आती है, और जो animal excreta होता है, उसको उपर बैट कर आती है, और जो pathogens होते हैं, वो उसकी body के साथ में चिपक जाते हैं, यानि कि stick हो जाते हैं, यहाँ पर है जो pathogens हैं, वो stick with the body, ठीक है, तो यहाँ पर जो है body के साथ में stick हो जाए करेंगे और वो हमारे फूड को क्या करेंगे कंटामिनेट कर देंगे सो एडवाइजेबल ऑल्सु कीप कवर दी फूड यानि कि हमें अपने खाने को हमेशा डखकर रखना चाहिए अवर्डी कंजप्शन ऑफ दी अनकवर्ड फूड यानि कि आपका जो खुला हुआ खाना हो ko होता है फ्लाजमोडियम ठीक है तो यहां पर एक झालिए हमारी यान रही यह रहेगी जो हमारा फिमेल अ्हों होता है वह हमारा क्या काउज करता है malaria with the help of plasmodium vivax ठीक है इसके इलाबा जो हमारा next है यह रहेगा हमारा Aedes Aedes जो mosquito होता है वह क्या काम करेगा वह डेंगू के वाइरस को जो है कैरी करता है ओके आगे क्या है spread the malaria और डेंगू हम जो malaria और डेंगू के spread को किस तरीके से कंट्रोल कर सकते है औल दी mosquito जो जादा तर mosquito होते हैं हमारे breed करते हैं पानी के अंदर यानि कि अपनी जो amount है उन्हें बढ़ाते हैं पानी के अंदर तो इसलिए हमें क्या करना चाहिए हमें किसी भी जगा पर पानी को collect नहीं होने देना चाहिए जैसे कि हमें जो cooler वगेरा होते हैं उनके पानी को बदलते रहना चाहिए flowering pot जो होते हैं इनके पानी को लगाता बदलते रहना चाहिए और हमारे आसपास की सफाई रखनी चाहिए जो mosquito है उन्हें breed करने से रोखना चाहिए जैसे कि हम जो हैं पानी के अंदर कुछ क्या डाल सकते हैं जो पानी को पानी के अंदर जो microorganisms होते हैं उनको kill कर सके ठीक है तो try to make a list of the measures that will avoid the spread of malaria तो इसके बाद है आपका यह common disease जो कि microorganisms के द्वारा की जाती है इसका एक टेबल है जैसे tuberculosis हो गया यह bacterial disease है एर के थुरू फैलता है और इसमें जो patient होता है उसे completely अलग से रखा जाता है और keep the personal belongings of the patient away यानि कि जो personal चीजे होती है जिसे कोई कपड़े वगेरा हो गए तो उन्हें बाकी चीजों से अलग रखना चाहिए और जो vaccination है ठीक है टूबी गिवन औरने suitable age time के साथ में वो सारी चीजे उन्हें देनी चाहिए जो vaccinate प्रोपरली तरीके से किया जा सके तो इसके अलावा जो मिसेल होता है यह वाइरस से होते है जो मुहासे बगरा हो जाते है चिकन पॉक्स एयर कॉंटेक्ट्स में आने से होता है यह भी वाइरस है पोलियो जो है हमारा यह भी वाइरस से होता है क्लोरेला यह बैक्टिरिया स से होता है यह वाटर से फैलता है इसमें क्या करना चाहिए इंसान को जो पर्सनल हाइजीन है उन्हें अच्छे तरीके से मेंटेन करना चाहिए और गुड सैनिटेशन हैबिट रखनी चाहिए अपने आस पास को जो है साफ सफाई रखनी चाहिए कंजूमती प्रॉपरली कुक के द्वारेह निए चैवこれで मॉशक्विक पान पनी पीना चाहिए और बॉडियदे को वैक्सिनेट करना चाहिए जो मलेरिया वह प्रो जो के द्वारा फैलता है और सब्धा़ करता है और इस भार नर्वक इसमें अठट एलस यहानिकि जो mosquito net होते हैं हमें उनका इस्तमाल करना चाहिए और जो हमारे spray insecticides होते हैं उनका इस्तमाल करना चाहिए and control the breeding of the mosquitoes by not allowed the water to collect only surrounding यानि कि हमें जो है अपने आसपास पानी जरावी तरीके से खटा नहीं होने देना चाहिए ठीक है some common diseases affect the human and their modes of transmission a few general methods of prevention तो इसमें जो हैं हमने 2.1 में उपर देखी लिया है कि हमें क्या क्या चीजें बताए गई हैं किन किन चीजों का ध्यान रखना चाहिए इसके बाद में disease-causing microorganisms यह करेंगे हम अपनी next वीडियो में तब तक के लिए have a good day